नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, इकाई तीन काव्य मत बांटो इंसान को, हमने काव्य गान सीख लिया, काव्य का भावार्थ भी सीख लिया। अब अभ्यास और स्वाध्याय लिखते हैं। तो अभ्यास का पहला प्रश्न मैंने लिखकर फोटो भेजी है, आप उसमें से देखकर लिख लेना। दूसरा प्रश्न समूह गान करना है तो यह लिखने की आवश्यकता नहीं है। प्रश्न तीन, तो उसमें दो पंक्तियाँ दी गई है, उसका भावार्थ लिखना है, भावार्थ हिंदी में ही लिखना है। स्वाध्याय का पहला प्रश्न, इनके पांचों प्रश्न मैंने लिख दिए हैं, आपको उसमें से देखकर लिखना है। अभ्यास का दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए। तो पहले आपको सभी शब्द लिखने हैं और बाद में इसको शब्दकोश के क्रम में लिखना है, बराबर है। प्रश्न तीसरा है, आज के इस आधुनिक परिवेश में संयुक्त परिवारों की जगह एकल परिवारों ने ले ली है। एकल परिवार के पक्ष विपक्ष पर कक्षा में चर्चा कीजिए। तो इसका उत्तर मैंने लिख दिया है, आपको देखकर लिखना है। प्रश्न चार, अपूर्ण काव्य को पूर्ण कीजिए, इसको आपको पूरा करना है। दो पंक्तियां दी गई है, रात होने पर मैं निकलता, सबको देता हूँ शीतलता। चंद्र के बारे में काव्य है, आपको इस काव्य को पूरा करना है। आप अपने तरीके से अपने शब्दों में इस काव्य को पूरा करेंगे। फिर इसके बाद में व्याकरण, तो व्याकरण के समानार्थी और विरोधी शब्द मैंने लिख दिए हैं, आपको देखकर लिखना है, बराबर है। तो आपका गृह कार्य बराबर से समझ लीजिएगा क्या है। तो सबसे पहले आपको एक बार काव्य तीन, अगर आपने रफ नोट में नहीं लिखा हो तो काव्य तीन और उसके शब्दार्थ एक बार रफ नोट में लिखकर कंठस्थ करने हैं। फिर अपनी पक्की कॉपी में अभ्यास, स्वाध्याय और व्याकरण लिखना है। इतना समझ में आ गया। अब तीसरा, योग्यता विस्तार का आपको काम करना है आज। तो एक है प्रकल्प कार्य, एक प्रोजेक्ट वर्क। उसमें पहला है राष्ट्रीय एकता के गीतों का संग्रह कीजिए। तो एकता के गीत जिसमें एकता की कुछ बात कही गई हो, आपको मैं एक उदाहरण दे देती हूँ। कक्षा छः में एक काव्य है, एक जगत एक लोक सबका है एक मान। ऐसा जो काव्य है उसको आपको लिखना है, काव्य की पोथी बनानी है। गीत आप कहीं से भी लिखे चलेंगे। अगर कक्षा पाँच से आठ तक की हिंदी की पुस्तिका हो, अगर और आगे के कक्षा की कोई हिंदी की पुस्तिका में से आप लिखोगे काव्य तो भी चलेगा। और कहीं से भी आप अपनी गीत पुस्तिकाओं में, पुरानी अगर गीत पुस्तिकाएँ हैं तो उनमें से आप देखकर भी लिखोगे तो भी चलेगा। किंतु गीत हिंदी में होने चाहिए। राष्ट्रीय एकता गीत कम से कम पाँच गीत आपको लिखने हैं। इसकी पोथी बनानी है। पोथी में आ, कुछ और डिज़ाइन, चित्र आदि कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपका नाम और एकता गीत इसकी सूची बनाकर गीत लिखने हैं, बराबर है। उसी के साथ में एक और करना है, दूसरी पोथी बनानी है। कैसे बनानी है? तो भारत के मानचित्र में निम्नलिखित स्थल खोजिए और उनके विषय में सचित्र जानकारी एकत्र कीजिए। तो सबसे पहले आपको भारत का मानचित्र बनाना है। आप कहीं से देखकर भी बना सकोगे क्योंकि मानचित्र आपको बनाना है। मानचित्र किसे कहते हैं? नक्शा जिसे हम गुजराती में कहते हैं। तो भारत का मानचित्र बनाकर नीचे दिए गए स्थल है वह कहाँ है। हम जब कक्षा सात में हैं तो हम सामाजिक विज्ञान की नक्शा पूर्ति होती है तो उसमें हम यह स्थान देखते हैं, कैसे देखा दिखाना है यह भी जानते हैं। तो उसी तरह से आपको यह स्थान दिखाना है। कौन कौन से स्थान है? जामा मस्जिद, स्वर्ण मंदिर, तिरुपति बालाजी मंदिर, उदवाड़ा, माउंट मेरी चर्च मुंबई, आ आदि स्थान आपको देखने हैं और उसको सूचित करने हैं और इसके बारे में जानकारी लिखनी है। चार पांच वाक्यों में एक एक स्थान की जानकारी। जामा मस्जिद कहाँ है, क्या है वहाँ, स्वर्ण मंदिर कहाँ है, वहाँ क्या है, तिरुपति बालाजी मंदिर कहाँ है, उदवाड़ा कहाँ है, माउंट मेरी चर्च कहाँ है, किस लिए है, सब आपको उसके उसके बारे में नोंद, टुक नोंद जिसे हम कहते हैं, ऐसा लिखना है, बराबर है। तो काव्य तीन, अभ्यास, स्वाध्याय, व्याकरण और योग्यता विस्तार आदि सब कुछ आपको लिखना है। अगर आप योग्यता योग्यता विस्तार की अलग से पोथी न बनाकर अपनी पक्की कॉपी में व्याकरण के बाद में योग्यता विस्तार लिख लोगे तो भी चलेगा, बराबर है, सब कुछ चलेगा।